जी फ्रेंड्स, दो बड़े इंपॉर्टेंट सवाल सामने आए थे। आज की वीडियो का हमारा फोकस ये है कि उन दो सवालों को थोड़ा एक्सप्लेन किया जाए HPLC से रिलेटेड। नंबर वन सवाल ये था कि HPLC के अंदर जो इनलाइन फिल्टर्स होते हैं, जैसे जो वाटर्स का जो ब्रांड है उसके अंदर inline filter लगा होता है पंप के सामने, और फ्रिट्स होती हैं, प्रोब filter होते हैं, इनकी वॉशिंग किस तरह की जाती है, इनकी वॉशिंग का प्रोसीजर क्या है, एक सवाल ये आया था, इसको डिस्कस करेंगे। नंबर दो कि HPLC के अंदर जो हम सैंपल रन करते हैं वो मैक्सिमम एब्जॉर्बेंस कहाँ तक जाता है, उसकी क्या क्राइटेरिया होता है एब्जॉर्बेंस का मैक्सिमम का। तो ये चीज़ें इन दोनों पॉइंट को आज क्लियर करते हैं कि HPLC के अंदर इन चीज़ों को आप किस तरह कंसिडर करते हैं। आगे जाने से पहले आप देख रहे हैं मेरा चैनल voice of kayani और मैं सफदर खान kayani। देखिए फ्रेंड, सबसे पहला सवाल था कि inline filter की वॉशिंग आप किस तरह करते हैं। पहले तो ये समझ लें कि filter बेसिकली होता क्या है। ये जो फिल्टर्स लगे होते हैं inline filter, ये बेसिकली आपके कॉलम की लाइफ को इंक्रीज करते हैं, ये इम्प्योरिटीज़ को रोकते हैं। inline filter हो गया, गार्ड कॉलम वो भी एक कार्ट्रिज एक filter होता है एक किस्म का, और प्रोब filter हो गया, और फ्रिट्स हो गई, ये सारी चीज़ें आपके जो सिस्टम को कंटामिनेशन से रोकते हैं, सॉल्युबल इम्प्योरिटीज़ को रोकते हैं, इनसॉल्युबल इम्प्योरिटीज़ जो आपके सिस्टम में चली जाती है, कॉलम में चली जाती हैं, आपके कॉलम की लाइफ को डिक्रीज करते हैं सेडिमेंटेशन के बाद, तो उस चीज़ को प्रोटेक्ट करने के लिए ये फिल्टर्स लगाए जाते हैं सिस्टम के अंदर। ठीक है, अब रही बात यह कि इनकी वॉशिंग किस तरह की जाती है। देखिए, इनके लिए कोई स्पेशल वॉशिंग का क्राइटेरिया नहीं है। जिस तरह आप कॉलम की नॉर्मल वॉशिंग करते हैं उसी थीम में ये आपके फ्रिट्स, आपके inline filter वॉश हो रहे होते हैं। लेकिन जब ये सेडिमेंटेशन के बाद, ब्लॉकेज के बाद, कंटामिनेशन के साथ, साथ बहुत ज़्यादा जब ब्लॉक हो जाते हैं, इनकी ब्लॉकेज लेवल बढ़ जाता है, ये बहुत ज़्यादा filter क्या कहते हैं वॉशिंग का क्राइटेरिया नहीं कर रहे होते, तो फिर इसको आप चेंज करते हैं। इनको ऐसा नहीं है कि आपने निकाला और फ्रिट्स को निकाला या filter को निकाला, वॉश करके दोबारा लगा दिया, ऐसी क्राइटेरिया नहीं होती। जस्ट प्रोब होता है, अगर आपका ब्लॉकेज हो जाए, जो आपका आ, mobile phase की बॉटल के अंदर जो प्रोब filter होता है उसको आप सोनिकेट करते हैं, थोड़ा सा वॉश कर लेंगे, वाटर से वॉश करेंगे, मिथेनॉल से वॉश करेंगे, सोनिकेटर पर रखेंगे, तो उसके अंदर जो बबल्स वगैरह होते हैं वो निकल जाते हैं। लेकिन जो आपका inline filter है, आपकी फ्रिट्स हैं और आपके गार्ड कॉलम के अंदर जो कार्ट्रिज filter लगा होता है वो रिप्लेस होते हैं, filter चेंज होते हैं, वॉश नहीं होते। उनका ऐसा क्राइटेरिया नहीं कि पर्टिकुलरली आप निकालेंगे इस चीज़ से इसको चलाएंगे तो यूनियन लगा के तो उसको वॉश करेंगे, ऐसा नहीं है। क्योंकि जब आप कॉलम के बगैर सिस्टम को जज करते हैं यूनियन लगा के, फिर भी आपका बैक प्रेशर हाई हो रहा हो तो कोई ना कोई filter आपका चौक हो चुका होता है। जब वो चौक हो चुका होता है तो उसकी वॉशिंग प्रॉपर नहीं होती, उसको आप चेंज करते हैं। आपके HPLC के साथ किट्स आती हैं जो रिप्लेसमेंट पार्ट्स के लाते हैं, जिसके अंदर आपकी फिल्टर्स भी साथ आते हैं, तो वहाँ से आप नया filter निकालते हैं और ये इस filter को आप रिप्लेस कर देते हैं। inline filter को जब आप खोलेंगे तो उसके अंदर एक, एक मेम्ब्रेन filter होती है, पॉइंट टू टू के होते हैं, पॉइंट फोर फाइव के होते हैं, डिफरेंट होते हैं, तो वो जस्ट filter आप निकाल के उसकी जगह दूसरा लगाते हैं। इसी तरह जैसे मैंने लास्ट वीडियो में आपको फ्रिट्स का बताया था, फ्रिट्स भी जब कंटामिनेशन हो जाती है, ब्लॉकेज बढ़ जाती है तो उसको आप निकाल के दूसरी लगाते हैं। ये आपको जज उस तरह होता है जब आपका यूनियन लगाने पे भी सिस्टम का बैक प्रेशर बहुत ज़्यादा हाई हो रहा हो, सिस्टम प्रेशर बहुत ज़्यादा राइज कर रहा हो, तो इस केस में इट मीन्स आपके inline filter चौक हो चुके होते हैं, इनको आप रिप्लेस करते हैं, प्रॉपर वॉशिंग का क्राइटेरिया नहीं होता। नॉर्मली जो आपकी HPLC की वॉशिंग हो रही होती है उसी थीम में आते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि आपने देख लिया कि inline filter आपका ब्लॉक है या आपकी फ्रिट्स आपकी चौक हो चुकी है तो आप इसको वॉश करके दोबारा लगा दें, ऐसी बेस्ट प्रैक्टिसेस कहीं पे भी नहीं है। इन फिल्टर्स को, इन चॉक्स जो फ्रिट्स होती हैं इनको आप रिप्लेस करते हैं, वॉश नहीं करते। ठीक है, क्लियर होगा। ये था इसका क्वेश्चन बेसिकली। दूसरा सवाल था कि मैक्सिमम HPLC के अंदर मैक्सिमम एब्जॉर्बेंस का क्राइटेरिया क्या है जब आप कोई सैंपल लगाते हैं। HPLC की अगर आप uv detector use कर रहे हैं तो उसकी एक रेंज है एब्जॉर्बेंस की। डेफिनेटली आपको पता है कि यूवी और विजिबल रेंज जो है, यूवी की रेंज क्या है, 200 से 400 नैनोमीटर तक स्कैन करता है एब्जॉर्बेंस। मैं टेंटेटिव बताता हूँ, वरना 198 से समथिंग होता है। और विजिबल की रेंज 400 से 800 तक होती है। इस रेंज में आपके जो सैंपल्स होते हैं वो एब्जॉर्ब होते हैं। समटाइम आप देखते हैं ना कि पीक, अ, किसी सैंपल की आ रही है और पीक शेप शार्प आई नहीं, बिल्कुल, अ, एटेन्यूएशन से बाहर चली जाती है और चकोर होकर नीचे आ रही होती है। वो क्या होता है, वो आपकी कंसंट्रेशन एब्जॉर्बर रेंज से बहुत बढ़ चुकी होती है। बहुत ज़्यादा कंसंट्रेशन का आप सोल्यूशन लगाते हैं तो वो एब्जॉर्बेंस उस लिमिट से बाहर चली जाती है, सिस्टम उसको डिटेक्ट कर रहा होता है लेकिन उसकी प्रॉपर पीक नहीं दिखाता। आप जितनी भी एटेन्यूएशन सेट कर लेंगे वो उस एटेन्यूएशन में नहीं आ रहा होता। वो शो कर रहा होता है कि जो एब्जॉर्बेंस रेंज है, एब्जॉर्बेंस लिमिट है, वो उससे कंसंट्रेशन आपने बहुत ज़्यादा लगा दिया, आपका सिस्टम आउट हो गया। ठीक है, तो ये कहना कि मैक्सिमम कितनी एब्जॉर्बेंस एब्जॉर्ब करता है तो इसी रेंज के लिहाज से करता है uv detector, जो विजिबल रेंज और यूवी रेंज होती है उसके अंदर 200 टू 400 और 4 टू 800 की रेंज में नैनोमीटर में जो एब्जॉर्बेंस मैक्सिमम होती है उसको एब्जॉर्ब कर रहा होता है। ये दो सवाल हैं और इस रेंज में HPLC का ऑपरेशन हो रहा होता है। बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ थी, इसको अपना कॉन्सेप्ट हमेशा क्लियर रखिएगा कि जब भी अगर आपने inline filter की बात होगी, इंटरव्यू में अक्सर लोग पूछ लेते हैं किस तरह वॉशिंग करते हैं, क्या क्राइटेरिया, तो नॉर्मली इसको रिप्लेस करते हैं जब वो चौक हो जाते हैं। और वॉशिंग का क्राइटेरिया और absorbance range on the basis of U detector जो होता है वो विजिबल रेंज और यूवी रेंज के लिहाज से एब्जॉर्ब कर रहा होता है। होपफुली आपको क्लियर हो गया होगा। अभी वीडियो के यहाँ पे एंड करते हैं। जो लोग चैनल पे न्यू हैं वो लाजमी सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, ताकि तमाम नई आने वाली वीडियो आपको पहुंचती रहे। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।